वियान का हो गया है एक्सिडेंट जिसकी वजह से कथा बहुत ज़्यादा घवरा गई है तरसल जैसे ही कथा ने वियान को बताया के वानिया सीमा दत्ता की बेटी है तो वियान वानिया से मिलने वानिया के घर ही चला गया ताकि वियान सब कुछ किलिर कर सके के आखिर तुम अर्थकौन में क्यों आई हो और तुम्हारी ममा तो मेरे पापा को पैचानने से भी इंकार कर रही है फिर तुम क्यों मेरी लाइफ में वापस आ रही हो मैं बहुत मुस्किल से उस ट्रैजडी को भूला हूँ जो मेरे पापा मुझे छोड़ कर तुम्हारी ममा के लिए चले लेकिन जब वाणिया वियान को बताती है कि मम्मा को Whoo किल वानिय को बता आते है कर दो मुझसे कहीं जारा है कि उसके पास उसकी मम्मा है। जब कि यहीं वाद वानिया को साथ आता गर वापस जानने के लिए गाड़ी में निकल जाता है और यही सोचता दे है। कि आखिर सच्चाई क्या है मेरे पापा मुझे और मेरी मम्मा को छोड़ कर क्यों गये थे क्योंकि वानिया जैसे बात कर रही थी कि उसमें उनकी मम्मा की कोई गलती नहीं थी उसमें कहीं न कहीं कोई तो सच्चाई होगी तभी वानिया ऐसा बोल रही होगी और यही सब सोच गया है और वो city hospital में है जिसके बाद कथा दोड़ती दोड़ती city hospital पहुँचती है और वहां जाकर वियान को देखते ही कथा इतनी जादा emotional हो जाती है यह खुद को समझाल ही नहीं पाती कि मैंने ही वियान को force किया था कि तुम्हें वानिया से बात करनी होगी और उसकी वजह स लेकिन जब वियान होस में आएगा तो कथा को समझाएगा कि उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी और मुझे उस सच्चाई का पता लगाना होगा जब मेरे बापा मुझे छोड़कर गए थे तब क्या हुआ था अब ही सब कुछ किलियर हो पाएगा लेकिन अभी देखना यह होगा आगे कहानी में क्या ट्विस्ट और टंस आता है तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बैबै टेक केयर